हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे litti chokha. तो सबसे पहले हम चोखा बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने दो बैंगन लिए हैं, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, छः से सात हरी मिर्च, थोड़ा सा अमचूर की कली और दो टमाटर लिए हैं। तो आज जो हम चोखा बनाएंगे उसमें बैंगन को भून कर बनाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमने लहसुन मिर्च और अमचूर रखा है इसे बैंगन के अंदर डाल देंगे, जिससे कि ये बैंगन के साथ ही भुन जाए। इससे इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है, एकदम स्मोकी फ्लेवर आता है। तो इसके लिए क्या करेंगे कि बैंगन में ऐसे चाकू से या चम्मच से एक्स का निशान लगा देंगे और ये जो हमने लहसुन, अमचूर और हरी मिर्च रखी इसे बैंगन में डाल देंगे, जिससे कि बैंगन के साथ साथ ये भी पक जाए। तो आप चाहें तो यहाँ पर चाकू से या फिर चम्मच के पिछले हिस्से से हम इसमें जगह बना लेंगे, जिससे कि ये जो लहसुन और हरी मिर्च है वो आसानी से इसमें सेट हो जाए। तो ऐसे ही हम दोनों बैंगन में थोड़ी थोड़ी दूर पर लहसुन हरी मिर्च जो है लगा कर रेडी कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने दोनों बैंगनों में लहसुन, हरी मिर्च और अमचूर को अच्छे से सेट कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर तेल जो है उसे अच्छे से लगाकर ग्रीस कर लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि इसका जो छिलका है वो आसानी से उतर जाएगा। तो ऐसे ही हम दोनों बैंगन और टमाटर को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद हम इसे भूनेंगे। तो भूनने के लिए यहाँ पर मैंने गैस पर एक रोस्टर रख दिया है, आप चाहे तो इसे सीधा गैस पर भी भून सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर सारे बैंगन और टमाटर को अच्छे से रख देंगे और मीडियम से लो फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। ध्यान रहे कि हम इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे, नहीं तो क्या होगा कि इसकी जो स्किन है वो जल जाएगी और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ऐसे हम इसे बीच बीच में पलटते हुए चारों तरफ से अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम से लो ही रखेंगे और मीडियम से लो फ्लेम पर ही हम इसे भूनेंगे। तो ऐसे इसे बीच बीच में पलटते हुए चारों तरफ से अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर भुनने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक का समय लगता है, लेकिन टमाटर जो है वो थोड़ा सा जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं कि टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, तो अब हम इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और बैंगन को दो से तीन मिनट और भून लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छोटा वाला बैंगन जो है वो भी अच्छे से पक चुका है, तो इसे भी निकाल लेंगे। और जो बड़ा वाला बैंगन है ये अभी ऊपर की तरफ से थोड़ा सा सख्त है, तो इसे भी अच्छे से दो से तीन मिनट और भून लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बड़ा वाला बैंगन जो है ये भी अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसे भी निकाल कर प्लेट में रख देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जब यह थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम इसकी जो स्किन है इसे ऐसे निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो स्किन है वो आसानी से उतर रही है। तो ऐसे ही हम दोनों बैंगन और टमाटर की स्किन को उतार कर अलग कर लेंगे। तो अब हम जो बैंगन का डंठल है उसे निकाल कर अलग कर देंगे और बैंगन को बीच से काट कर इसे एक बार चेक कर लेंगे, क्योंकि क्या होता है कि अक्सर बैंगन में जो है कीड़े पाए जाते हैं, तो एक बार इसे अच्छे से चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर बैंगन जो है पूरी तरीके से सही है। तो अब हमने जो इसमें अमचूर रखा था उसे निकाल कर साइड में रख लेंगे। इसे हम बाद में मिक्सी में पीस लेंगे। ऐसे ही जो दूसरा वाला बैंगन है उसे भी अच्छे से चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरे वाले बैंगन को भी चेक कर लिया है और जो हमने अमचूर निकाल कर रखा था उसे अब हम मिक्सी में पीस लेंगे।
और जो बाकी की बची हुई चीज़ें जैसे कि बैंगन और टमाटर, इसे हम हाथ से अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो चॉपर का भी यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही सारी चीज़ अच्छे से मैश हो जाएंगी तो हम इसमें पिसी हुई अमचूर ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें दो से तीन चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे, बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते डालेंगे और हाफ टेबल स्पून स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अपनी पसंद के मसाले, अदरक या मिर्च कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप पसंद करते हैं। और यहाँ पर हमारा चोखा जो है पूरी तरीके से बनकर रेडी है। तो अब हम इसके साथ खाने के लिए बनाएंगे बाटी या लिट्टी, जो भी आप कहते हैं। इसके लिए क्या करेंगे कि दो कप गेहूं का आटा लेंगे, उसमें आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच के करीब हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे, उसे हाथ से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें दो से तीन चम्मच तेल ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हाथ से मसलते हुए मिक्स करेंगे, जैसे कि तेल और आटा जो है आपस में अच्छे से मिल जाए। और ये जब अच्छे से बाइंड होने लगेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे। आटा आपको जैसे रोटी या पूरी के लिए लगाते बिल्कुल वैसा ही लगाना है। तो ऐसा ही हम सॉफ्ट आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर हमारा आटा जो है गूँथ कर पूरी तरीके से रेडी है। अब हम इसे साइड में रख देंगे जिससे कि ये थोड़ा सा सेट हो जाए और हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैंने एक कप भुने हुए चने लिए हैं, इसे अच्छे से पीस लेंगे और उसके बाद इसे छान लेंगे, जिससे इसमें कोई भी बड़े टुकड़े हो या फिर छिलके हो तो वो आसानी से निकल जाए। तो ऐसे हम इसे अच्छे से छान लेंगे। तो यहाँ पर हमारा चने का सत्तू जो है पूरी तरीके से रेडी है। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे, दस से बारह बारीक कटे हुए लहसुन और दो से तीन बारीक कटे हुए हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसके साथ ही बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते ऐड करेंगे। फिर हम इसमें हाफ टेबल स्पून या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें एक चम्मच के करीब अचार का मसाला ऐड कर देंगे। इसके बाद इसमें दो से तीन चम्मच कच्चा सरसों का तेल ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आएगा। दो से तीन चम्मच हम इसमें सिरका ऐड कर देंगे। आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हमारी स्टफिंग जो है पूरी तरीके से बनकर रेडी है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और जो हमने आटा सेट होने के लिए रखा था उसे एक से दो बार अच्छे से गूँथ लेंगे। इसके बाद हम इसमें से एक मीडियम साइज़ की दो बॉल तोड़ लेंगे। इसका साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसे हाथ पर अच्छे से रोल कर लेंगे, फिर इसे बीच में प्रेस करते हुए एकदम कटोरी जैसा बना लेंगे। इसके बाद हम इसमें स्टफिंग को भर देंगे। तो जितना हमने आटा लिया है लगभग उतनी ही स्टफिंग जो है हम इसमें भर देंगे और इसे अच्छे से बंद कर देंगे। इसके बाद जो एक्स्ट्रा आटा है उसे तोड़कर निकाल देंगे और इसे अच्छे से फिर से रोल कर लेंगे। अब आप चाहें तो इसे गोल शेप में रोल करके बना सकते हैं या फिर इसे हल्का सा थोड़ा सा हाथ से प्रेस करते हुए चपटा कर लेंगे। तो ये हमारी लिट्टी जो है बनकर रेडी है। ऐसे ही हम बाकी के सारे बनाकर पहले तैयार कर लेंगे और उसके बाद हम इसे पकाएंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए।
तो यहाँ पर हमारी दूसरी वाली लिट्टी भी बनकर तैयार है। ऐसे ही बाकी की भी बनाकर रेडी कर लेंगे और उसके बाद हम इसे सेकेंगे। तो सेकने के लिए यहाँ पर मैंने एक रोस्टर लिया है, इसके ऊपर इसे रख देंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने मीडियम रखा है। आप चाहे तो इसकी जगह पर स्टैंड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर आप इसे पैन में या कढ़ाई में भी सेक सकते हैं। तो एक तरफ से दो से तीन मिनट पकाने के बाद हम इसे पलट देंगे और आप देख सकते हैं कि अच्छे से इसमें कलर आ रहा है। तो ऐसे ही हम इसे मीडियम फ्लेम पर पलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। तो ऐसे ही हम इसे चारों तरफ से पलट पलट कर अच्छे से सेक लेंगे, जिससे कि यह पूरी तरीके से अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो लिट्टी है वो पूरी तरीके से रेडी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। इसके बाद हम एक बाउल में घी लेंगे और उसमें लिट्टी को अच्छे से डिप कर लेंगे और उसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं घर में ही बिना किसी आग के हम आसानी से लिट्टी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आप इसका कलर देखिए, दिखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।